अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, I hope कि आप सब ठीक होंगे। आज हमारे पास exercise 1.5 है। 1.5 का सेकंड Question है। आज हमारे पास Question है हमारे पास find which of the following matrices are singular और नॉन सिंगुलर। ये हमें मैट्रिक्स जो हैं ये गिवन किए हुए हैं, इनको हम लोगों ने बताना है कि कौन से मैट्रिक्स जो हैं वो सिंगुलर हैं और कौन से नॉन सिंगुलर हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग ये देखते हैं कि सिंगुलर मैट्रिक्स क्या होता है और नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स क्या होता है, then हम ये जो मैट्रिक्स को सॉल्व करेंगे। तो सिंगुलर मैट्रिक्स हमारे पास ऐसा मैट्रिक्स होता है कि जिसका फॉर एग्जाम्पल हमारे पास एक स्क्वायर मैट्रिक्स हो, फॉर एग्जाम्पल ये एक मैट्रिक्स है तो ये हमारे पास स्क्वायर मैट्रिक्स हो, ये ऐसे ये हमारे पास एक स्क्वायर मैट्रिक्स है। तो इसका जब हम लोग डिटर्मिनेंट लें ऐसे मैट्रिक्स का तो वो इक्वल आए हमारे पास ज़ीरो के, तो उसको हम लोग सिंगुलर कहेंगे। अगर ये इक्वल इसका डिटर्मिनेंट जो है वो इक्वल ना ज़ीरो के आए तो वो हमारे पास नॉन सिंगुलर है। अब ये ए वाले का डिटर्मिनेंट इक्वल आए ज़ीरो के तो ये हमारे पास क्या होगा, सिंगुलर, ये हमारे पास होगा सिंगुलर। और अगर ए का डिटर्मिनेंट जो है ये not equal आ जाए हमारे पास ज़ीरो के तो ये हमारे पास नॉन सिंगुलर होगा। तो अब डिटर्मिनेंट निकालना हम लोगों ने प्रीवियस लेक्चर में सीखा था कि डिटर्मिनेंट कैसे निकालते हैं, तो वो आप जिस, जिसको डिटर्मिनेंट नहीं आता वो प्रीवियस वीडियो देख ले, then वो ये स्टार्ट करे। अब हमारे पास ये एक मैट्रिक्स ए है, इसका हम, अब हम लोगों ने बताना है कि ये सिंगुलर है या नॉन सिंगुलर है। तो सिंगुलर और नॉन सिंगुलर का तो हमें तब पता चलेगा ना जब हम इसका डिटर्मिनेंट लेंगे। और डिटर्मिनेंट कैसे कर लेते हैं, ये डिटर्मिनेंट को इससे रिप्रेजेंट करते हैं। ये हमारे पास ए, एक मैट्रिक्स ए जो है गिवन किया हुआ है, तो इसको अब हम लोगों ने फर्स्ट ऑफ ऑल डिटर्मिनेंट की फॉर्म में लिख लिया। तो इसको डिटर्मिनेंट की फॉर्म में लिखने के बाद हम लोग ये जो डायगोनल इसकी एंट्रीज हैं इनको मल्टीप्लाई करेंगे। इसको जब मल्टीप्लाई किया थ्री को फोर के साथ, दरमियान में माइनस और जो इसकी बाकी एंट्रीज हैं फिर उनको भी हम लोगों ने क्या कर देना, मल्टीप्लाई कर देना। Then अगर इसका आंसर जो है ये जीरो के इक्वल आए तो ये हमारे पास सिंगुलर होगा, अदरवाइज ये हमारे पास नॉन सिंगुलर होगा। थ्री फोर ज़ार ट्वेल्व माइनस सिक्स टू ज़ार ट्वेल्व, तो अब प्लस का एक ट्वेल्व है एक माइनस का है, तो इसको करें तो ये हमारे पास ज़ीरो होता है। तो इसका जो ए का डिटर्मिनेंट है वो हमारे पास इक्वल किसके आया है, ज़ीरो के। तो then ये हमारे पास कौन सा मैट्रिक्स है, सिंगुलर। तो इधर हम नीचे लिख लेंगे it is a singular matrix. Matrix ये हमारे पास Question ए जो है ये कंप्लीट हो गया। अब Question बी है, इसमें से इसका भी हम लोगों ने डिटर्मिनेंट फाइंड करना है। तो जब बी का डिटर्मिनेंट लेंगे तो ये हमारे पास इक्वल आ जाएगा, ये डिटर्मिनेंट की फॉर्म में हम लोगों ने इसको लिख लिया। अब इसका हम लोग डिटर्मिनेंट जो है ये फाइंड आउट करते हैं। इसकी डायगोनल एंट्रीज को मल्टीप्लाई किया, फोर को मल्टीप्लाई टू के साथ किया, माइनस दरमियान में, अब थ्री को मल्टीप्लाई किया वन के साथ, बाकी जो एंट्रीज इसकी रह गई हैं उनको भी मल्टीप्लाई करना है। तो then ये हमारे पास इक्वल किसके आ गया, फोर टू ज़ार एट माइनस थ्री वन ज़ार थ्री, तो ये इक्वल किसके आएगा, एट में से थ्री माइनस करें तो ये हमारे पास फाइव होता है। तो it's mean के बी, बी का जब हम लोगों ने डिटर्मिनेंट लिया है वो not equal आया है ज़ीरो के, तो then हमारे पास ये जो मैट्रिक्स है ये क्या है, नॉन सिंगुलर है। अगर डिटर्मिनेंट हमारे पास जो है इक्वल ज़ीरो की आ जाए तो वो हमारे पास सिंगुलर होगा, अदरवाइज अगर वो ज़ीरो के इक्वल ना होगा तो वो हमारे पास नॉन सिंगुलर होगा। तो it's mean कि this matrix is also called a non singular. तो ये मैट्रिक्स हमारे पास क्या होगा, नॉन सिंगुलर होगा। अब हमारे पास Question है सी, तो सी को भी सेम एज it is ऐसे करेंगे कि इसको पहले डिटर्मिनेंट की फॉर्म में लिखेंगे। इसका जब हम लोगों ने डिटर्मिनेंट की फॉर्म में लिखा तो then हम इस पर क्या करेंगे, डिटर्मिनेंट इसका फाइंड आउट करेंगे। तो ये इसी एंट्री को मल्टीप्लाई, डायगोनल एंट्रीज को मल्टीप्लाई कर दिया, सेवन को मल्टीप्लाई फाइव के साथ किया माइनस, अब बाकी एंट्रीज जो रह गई हैं उनको भी हम लोगों ने मल्टीप्लाई कर देना है आपस में, तो ये हमारे पास मैट्रिक्स आ जाएगा। इसके बाद सेवन फाइव ज़ार थर्टी फाइव, इधर थर्टी फाइव आ जाएगा, माइनस माइनस प्लस होता है। अब नाइन को थ्री से मल्टीप्लाई करें तो ट्वेंटी सेवन होता है। अब थर्टी फाइव में ट्वेंटी सेवन प्लस करें तो ये हमारे पास तो ये हमारे पास सिक्सटी टू के इक्वल होता है। तो इट्स मीन के सी का जो डिटर्मिनेंट है वो इक्वल आया है सिक्सटी टू के। तो इसको हम लोग इस तरह लिख सकते हैं कि ये नॉट इक्वल है ज़ीरो के, so it is a non singular matrix. तो ये इधर हम लिखेंगे it is a non singular matrix. तो ये वाला जो सी वाला मैट्रिक्स है वो वो भी हमारे पास क्या है, नॉन सिंगुलर है। तो देन अब हम इसका डी वाला जो है इसको सॉल्व करते हैं। तो इसमें भी क्या करेंगे, फर्स्ट ऑफ ऑल इसका डिटर्मिनेंट फाइंड करेंगे। इसका जब डिटर्मिनेंट फाइंड करेंगे, इसको पहले डिटर्मिनेंट की फॉर्म में लिखेंगे, तो ये five minus ten minus two इधर आ गया, इधर फोर। ये अब इसका जब इसको डिटर्मिनेंट की फॉर्म में लिखेंगे तो इसकी डायगोनल एंट्रीज को फर्स्ट हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं, फाइव को मल्टीप्लाई फोर के साथ कर दिया और दरमियान में हमारे पास माइनस होता है और बाकी जो इसकी एंट्रीज बच गई उसको भी हम लोगों ने क्या करना है, मल्टीप्लाई कर देना, फाइव फोर ज़ार ट्वेंटी। अब ये दरमियान में माइनस है, अब ये भी माइनस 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 प्लस, फिर ये माइनस है तो प्लस माइनस माइनस, तो ये इधर हमारे पास माइनस आ जाएगा। टू को टेन से मल्टीप्लाई करें तो ट्वेंटी। अब ये डी का जो डिटर्मिनेंट है ट्वेंटी में प्लस ट्वेंटी में से ट्वेंटी माइनस करें तो ये हमारे पास क्या इक्वल होता है, ज़ीरो के। तो ये जो डी का डिटर्मिनेंट है ये इक्वल ज़ीरो के आ गया है। So it's so this matrix is also singular matrix. तो इधर हम लिखेंगे सो दिस मैट्रिक्स या it is the matrix, it is a singular matrix. तो इसको हम लोग लिख लेंगे सिंगुलर मैट्रिक्स। ये बहुत इजी Question है, आई होप कि आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। इसमें जस्ट हम लोगों ने बताना है कि सिंगुलर क्या होता है और नॉन सिंगुलर क्या होता है। तो सिंगुलर वो मैट्रिक्स होता है जिसका डिटर्मिनेंट जो है वो इक्वल ज़ीरो के आए, और नॉन सिंगुलर वो मैट्रिक्स होता है जिसका डिटर्मिनेंट जो है वो नॉट इक्वल ज़ीरो के आए। तो आई होप कि आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। ठीक है, अल्लाह हाफिज़।